आज हम इस वीडियो में बताने वाले सिरीन का उर्थ क्या होता है और सेंटेंस में उसी उस कैसे करते हैं So let's start the video सिरीन का उर्थ होता है निर्मल, शांत, स्थीद चलिए इसको सेंटेंस में और भी एची तरह से समझ देते हैं Example Therefore the master remains serene in the midst of shore इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है इसलिए गुरु दुख के बीच शांत रहता है चलिए निकस एग्जमपल जान लेते हैं She was serene in the grand past the dux इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है ओ ग्रेंट पास the dux में शांत थी चलिए निकस एग्जमपल जान लेते हैं I am better now but not quite serene इस sentence का हिंदी में मतलब है मैं अब बहतर हूँ लेकिन बिल्कुल शांत नहीं हूँ तो चलिए आखरी example जान लेते हैं It was so utterly beautiful, so serene इस sentence का हिंदी में मतलब है यो कितना शुन्दर था, इतना शांत I hope friends आपको आशका ये वीडियो अच्छी लेगी होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दिजिएगा साथ साथ हमारे इस सेनल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा थेंक्यू फोर वच्ची है